इस वीडियो में हम एक स्टोरी पढ़ेंगे। और इस स्टोरी का नाम है जान एंड जैक। जान एंड जैक। जान है इस बच्चे का नाम और जैक है इस कुट्टे का नाम। और ये कहानी है एक बच्चे और एक कुट्टे के मुतलिक। चले हम पहले रीट करते हैं आपने भी मेरे साथ रीट करना है और फिर मैं आपको ये स्टोरी उर्दू में समझाऊंगी। शुरू करते हैं। I am Jan and this is Jack, said Jan. Jack is a dog. He is a smart dog, said Jan. Jack wants a stick. He wants this stick, said Jan. Jack thinks this stick is neat, he said. Jack can run to this stick, said Jan. Jack is a neat dog, he said. I am Jan and this is Jack, said Jan. Jack is a dog. He is a smart dog, said Jan. Jack wants a stick. He wants this stick, said Jan. Jack thinks this stick is neat, he said. Jack can run to this stick, said Jan. Jack is a neat dog, he said. चलेंगी। बारि को एक इस अ दो में चाहनी उर्दू में समझाती हूँ। I am Jan and this is Jack, said Jan. John एस लड़के का नाम है। और जान ये बता रहा है के मेरा नाम जान है। और ये जो है ये जार्दुय। यानि इस तस्वीर की तरफ देखिए तो आपको बेहतर तरीके से पता चलेगा कि यह जान है और यह जाक है और जान अपने और अपने कुटे के मुतलिक बता रहा है कि मेरा नाम जान है और यह जाक है जाक इस डाग और जाक एक कुटा है और जाक एक कुटा है और जान क्या बता रहा है कि जाक एक स्माट कुटा है यानि होश्यार कुटा है जान ने क्या बताया कि जाक एक कुटा है और जाक एक होश्यार कुटा है Jack wants a stick He wants this stick, said John अब जान ये बता रहा है कि Jack को एक लकड़ी चाहिए लकड़ी यानि stick इसे हम छड़ी भी कह सकते हैं लेकिन ये इतनी बड़ी नहीं होती साइज में ये छोटी होती है अब Jack को जो है stick चाहिए और अब जान बता रहा है कि he wants this stick यानि जो Jack के हाथ जान के हाथ में जो stick है वो Jack को चाहिए यानि ये वाली stick Jack thinks this stick is neat He said अब Jack को ये लग रहा है कि जान के हाथ में जो stick है वो neat है यानि साफ सुत्री है Jack can run to this stick said John और अब जान ये बता रहा है कि अगर मैं इस लकड़ी को या stick को दूर फेकूंगा तो जान जान का जो डॉगी है Jack वो stick के पीछे भागता हुआ जाएगा और वो stick को पकरने की कोशश करेगा run का मतलब होता है भागना Jack is a neat dog He said यहाँ पर he said का मतलब है कि जान ये कह रहा है और जान ने क्या बताया जान ने कहा कि Jack जो है वो एक साफ सुत्रा कुटा है neat का मतलब है साफ अब Jack जो है वो जान का कुटा है तो जान ने उसे साफ सुत्रा रखा है और इस तस्वीर से हमें ये मालूम हो रहा है कि जान अपने कुटे के साथ खेलता भी है चलें अब आप ये बताईए कि आपको ये स्टोरी कैसी लगी जी हाँ मुझे भी ये स्टोरी बहुत अच्छी लगी अब आप इस वीडियो को दुबारा देखें और साथ में इस स्टोरी को दोहराईए ताके आप जल्दी से English Reading सीख जाए